हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप लोगों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel technical classes. दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे CNC programme और इस ड्राइंग के लिए। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने डायमेंशन कैलकुलेशन का पूरा फुल डिटेल्स देखा था। इसमें क्या था कि ये जो ओडी है ये ओडी नहीं दिया था और इस ओडी के सहारे हमने इस ओडी को फाइंड आउट किया था। यानी कि अगर कोई ये जॉब है और उसके फेस पे देखिए, ये फेस पे ऐसे रेडियस है, सर्कल है, ठीक है, एक आर्क है और इस आर्क का ओडी कितना है वो नहीं दिया हुआ था, ठीक है, तो उसको हमने कैलकुलेट करके निकाला था और सबसे आसान जो तरीका है उसको समझा था। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे होंगे तो ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद जाकर उस कैलकुलेशन का वीडियो जरूर देखें, ठीक है, क्योंकि जब तक आप कैलकुलेशन नहीं सीखेंगे तब तक प्रोग्राम कैसे बनाएंगे। प्रोग्राम तो कोई भी बना लेता है, लेकिन कैलकुलेशन में ही दोस्तों अधिकतर प्रॉब्लम आता है। डायमेंशन कैलकुलेट करने में, कोऑर्डिनेट कैलकुलेट करने में अधिक से अधिक लोगों को जो है प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसका प्रोग्राम डायरेक्ट देखने वाले हैं और देखिए समय की बचत के लिए हमने क्या किया है कि इधर प्रोग्राम का कुछ हिस्सा लिख भी दिया है, इसमें केवल समझेंगे और इसका जो थोड़ा सा हिस्सा बचा है उसको यहाँ पे लिखेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। और एक बात और कहना चाहेंगे जो हर यूट्यूबर कहते हैं कि दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो का शुरुआत और सबसे पहले इस ड्राइंग को एक बार समझ लेते हैं। देखिए ये एक ड्राइंग है, ठीक है, ये एक जॉब है और इसमें क्या है कि ये फेस पे ये रेडियस बना हुआ है और इसका जो आर है वो कितना है, थर्टी एम एम है, आर थर्टी एम एम है और यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है ये बारह एम एम है, ठीक है। और ये जो ओडी है ये फोर्टी एट है और ये जो यहाँ तक आ रहा है ये जो ओडी है आपका सिक्सटी है और इसका लेंथ जो है ट्वेंटी है और इसी का प्रोग्राम हम लोगों ने यहाँ पे बनाया है। इसमें हमने यूज किया है G71 canned cycle का। तो एक बार हम लोग ऊपर से इसको समझते आते हैं। देखिए सबसे पहले कोई भी प्रोग्राम बनाने के लिए हमें एक प्रोग्राम नंबर का जरूरत पड़ता है और वो स्टार्ट होता है ओ से। दोस्तों एक चीज हम और बताना चाहते हैं कि हमने cncprogramming के लिए एक स्पेशल कोर्स रेडी किया है, ठीक है, और उसका एक एपिसोड सप्ताह में एक दिन देते हैं, संडे को या मंडे को, ठीक है। और उसके लिए अपने चैनल पे एक स्पेशल प्लेलिस्ट बना रखा है, ठीक है, उसका नाम है दो हज़ार तेईस CNC programming course. तो आप लोग उसको जरूर ज्वाइन करें। और वो ज्वाइन करने के बाद अगर आपको cnc का सी भी मालूम नहीं है तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, क्योंकि उस कोर्स में दोस्तों हमने एकदम निम्न स्तर से cnc का introduction से लेकर, ठीक है, cnc से पहले किस मशीन का यूज होता था वहां से लेकर हमने शुरू किया है और पूरा एक एक चीज को बताया है।
और वो ज्वाइन
हो सकता है एपिसोड ज्यादा हो, लेकिन एपिसोड खत्म होने के बाद दोस्तों कोई ऐसा पॉइंट नहीं होगा जो कि उस पूरा वीडियो सीरीज में नहीं होगा, ठीक है। तो उसको आप लोग जरूर देखें। फनुक सिस्टम में क्या है कि प्रोग्राम को शुरू करने के लिए सबसे पहला लेटर जो है ओ देना पड़ता है और उसके बाद कोई भी चार डिजिट का एक अंक ले सकते हैं। इसे बस ध्यान ये देना है कि वो चार डिजिट का अंक पहले से किसी दूसरे प्रोग्राम का नहीं होना चाहिए। उसके बाद देते हैं सीक्वेंस नंबर। सीक्वेंस नंबर का दोस्तों प्रोग्राम में, ठीक है, ऑपरेशन में कोई विशेष वर्क नहीं होता है, इसको बस अपने सुविधा के लिए दिया जाता है, ठीक है, पहचानने के लिए दिया जाता है। मान लीजिए कि अगर इसमें दो ऑपरेशन करना है, एक टर्निंग करना है, ठीक है, और एक मान लीजिए थ्रेडिंग इसमें करना रहता, या मान लीजिए कि इसी जॉब में एक टूल से हमें पूरा रफ कट करना रहता और बाद में दूसरा टूल से लाकर फिनिशिंग कट करना होता, तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एन वन दे दिए फर्स्ट रफिंग कट के लिए, और सेकंड में क्या करते कि एन टू देकर सेकंड टूल को कॉल करके वहां ऑपरेशन करते। इससे फायदा क्या होता है कि मान लीजिए एन वन जो है आपका जॉब कंप्लीट हो गया और किसी कारणवश आपका मशीन जो है स्टॉप हो गया, या इलेक्ट्रिसिटी कट गया, या मान लीजिए टूल ब्रेक हो गया, कोई भी कारण हो सकता है। अगर मशीन ब्रेक हो गया तो वहां पे आप क्या करेंगे, डायरेक्ट एन टू डालकर, ठीक है, डायरेक्ट एन टू सर्च करके वहां से आप ऑपरेशन चालू कर सकते हैं। इससे आपका समय का बचत होता है, ठीक है। ये हो गया सीक्वेंस नंबर। उसके बाद जो है G twenty eight U zero point zero W zero point, और इसका मतलब होता है होम पोजीशन पे टूल को भेजना। दोस्तों इसको हम लोग सेफ्टी लाइन भी बोलते हैं, और सेफ्टी लाइन क्यों बोलते हैं उसको थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए। ऐसे तो हर वीडियो में हम बताते हैं, अगर आप हमारे पुराने व्यूअर हैं तो आपको मालूम ही होगा, अगर पुराने नहीं हैं तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिए। देखिए इसके जस्ट नीचे हमने क्या किया है, टूल को कॉल किया है। तो मान लीजिए हम कॉल किए हैं टूल को और यहाँ पे आपका टैरेट है, ठीक है, और इसमें जो अभी टूल है यहाँ पे चार नंबर टूल है, ठीक है, ये होम पोजीशन पे नहीं है, मान लीजिए जॉब के पास में है, और यहीं पे हमने एक नंबर टूल को कॉल कर दिया तो यहाँ इंडेक्स होगा, ठीक है, और यहाँ पे क्या है कि आपका जॉब में एक्सीडेंट कर जाएगा, आपका जॉब और टूल डैमेज हो सकता है। ऐसे तो दोस्तों मशीन मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, इसको सेटिंग करके मशीन में देते हैं कि जब तक आप टूल को कॉल करने से पहले होम पोजीशन का ये लाइन नहीं लिखते हैं, ठीक है, तो आपका टूल का टूल जो टूल टैरेट जो है इंडेक्स नहीं होता है, ठीक है।
तो ये आप लोग समझ गए होंगे G twenty eight U zero point zero W zero point zero क्या है। उसके बाद जो नेक्स्ट लाइन है T zero one zero one, इसमें जो ये जीरो वन होता है फर्स्ट वाला, ये होता है टूल नंबर, और ये जो जीरो वन होता है ये होता है ऑफसेट नंबर। टूल नंबर कहाँ से लेते हैं, मान लीजिए ये ऑपरेशन करना है, ठीक है, तो इसके लिए जो हमारे पास टूल टेरेट होता है, ठीक है, टूल टेरेट एट स्टेशन का भी होता है, छह स्टेशन का भी होता है, ठीक है। तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, जिस टूल से हमें वर्क करना है उसका नंबर देखना पड़ता है, कहाँ, आपका टूल स्टेशन में, ठीक है।
जिस
टूल स्टेशन में हम देखेंगे कि जिस इंसर्ट का हमें यूज करना है वो कितने नंबर टूल में लगा हुआ है, ठीक है। अगर मान लीजिए एक नंबर में है तो यहाँ पे एक नंबर दे दिया, और ये जो एक है ये ऑफसेट नंबर है। जब हम लोग किसी नया प्रोग्राम को चलाते हैं तो मशीन में ऑफसेट वैल्यू को डालना पड़ता है, ठीक है। तो ऑफसेट वैल्यू डालने के लिए जब हम लोग ज्योमेट्री ऑफसेट में जाते हैं तो उसमें भी नंबर लिखा हुआ रहता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे लाइन से लिखा रहता है। तो दोस्तों उसमें यहाँ पे अगर एक लिखे हैं तो एक नंबर ऑफसेट में जाकर हमें ऑफसेट वैल्यू डालना होता है। यही मान लीजिए कि यहाँ पे दो लिखते तो दो नंबर में जाकर ऑफसेट वैल्यू डालना। और दोस्तों एक चीज और ध्यान देने वाला बात है कि यहाँ देखिए टूल नंबर एक है, ये जरूरी नहीं है कि यहाँ ऑफसेट नंबर भी एक हो, इसको आप अलग-अलग भी ले सकते हैं। अब देखिए उसके बाद है जी नाइन्टी सेवन एस एक हज़ार M zero three, G ninety seven से होता है कांस्टेंट आर पी एम और एस एक हज़ार से होता है आपका एक हज़ार आर पी एम से स्पाइंडल जो है घूमेगा, रोटेट करेगा। उसके बाद है एम जीरो थ्री का मतलब होता है जो आपका स्पाइंडल रोटेट होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में।
एम ज़ीरो थ्री। अब देखिए दोस्तों
दोस्तों कहीं कहीं किसी किसी मशीन में क्या होता है कि एम जीरो थ्री से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चक्का घूमता है। तो दोस्तों ये एक एरर है, ठीक है। अगर हम लोग देखें तो एम जीरो थ्री से ही क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमना चाहिए। अगर एम जीरो थ्री से आपका एंटी क्लॉकवाइज में घूम रहा है तो दिक्कत नहीं है, आप वहां पे उस हिसाब से घुमा सकते हैं।
तो कोई दिक्कत
और यदि आप चाहें कि उसको हम सही करें, ठीक है, एम जीरो थ्री से क्लॉकवाइज होता है तो उसको क्लॉकवाइज ही घुमाए, तो एक पैरामीटर सेटिंग होता है, ठीक है, उसके लिए भी हमने स्पेशल वीडियो बनाया है कि कहाँ से जाकर उसको सुधार करें, उस वीडियो को देखकर आप सुधार कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट है G zero X sixty two Z ten point zero. ये जो लाइन है ये पोजिशनिंग के लिए है। अपना स्पाइंडल रोटेट हो गया, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, टूल को पोजिशनिंग करते हैं। और पोजिशनिंग का मतलब होता है टूल को जॉब के पास लाना। अभी तो टूल आपका होम पोजीशन पे है इस लाइन से, ठीक है, यहाँ पे हमने होम पोजीशन के लिए भेजा है तो टूल अपना होम पोजीशन पे है। और जो हमें वर्क करना है वो मान लीजिए ये आपका रॉ मटेरियल है, ठीक है। जब रॉ मटेरियल मिलेगा तो ऐसा मिलेगा ना, ऐसा ये पूरा रड मिलेगा इस टाइप का।
इस टाइप का ये रड मिलेगा। तो इसका जित ये जो है आपका 60 एम एम ओ डी है, तो ये जो होगा ये ऊपर वाला, ठीक है, ये आपका कितना होगा, 61, 62, 63 कुछ भी होगा, यानी कि 60 से ज़्यादा होगा, 60 से ज़्यादा होगा। तो ये ओडी कितना होगा आपका 62, यानी कि 62 ओडी का आपका रॉ मटेरियल है, ठीक है। 62 ओडी मान सकते हैं, 61 मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, 60 से ऊपर ही होगा। बस यहाँ आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझना है, ये 60 से ज़्यादा ही होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, जितना भी रॉ मटेरियल का ओडी है उससे एक या या दो एम एम टूल को ऊपर रखेंगे।
या दो।
जैसे मान लीजिए इकसठ है तो दो एम एम ऊपर, ठीक है, तिरसठ रख लेंगे, ठीक है। हमने यहाँ क्या रखा है, यहाँ पे हमने बासठ रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, एक एम एम हमने ऊपर रखा, ठीक है। और जेड का जो वैल्यू दिया है वो 10.0, यानी कि यहाँ पे ये जीरो रहता है तो इससे 10 एम एम दूर यहाँ पे जो है आपका इंसर्ट आकर पोजिशनिंग हो जाएगा। और उसी के साथ हमने क्या किया, उसके नीचे कूलेंट को स्टार्ट कर दिया। एम जीरो सेवन से किसी किसी मशीन में कूलेंट स्टार्ट होता है और कहीं कहीं एम जीरो एट से स्टार्ट होता है। इसको आप लोग अपने मशीन के अनुसार यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि दोनों कोड डालना है, ठीक है, दोनों में से कोई एक ही यूज कर सकते हैं। अब देखिए उसके बाद हमने फिर एक बार पोजीशनिंग किया जेड वन पॉइंट जीरो, क्योंकि पहले हमने दस एम एम रखा है बहुत दूर, तो एक बार यहाँ से हम टूल को उठा के यहाँ ला दिए जॉब से एक एम एम दूर, और वहां से होता है मेन अपना खेल शुरू। यहाँ पे हमने G seventy one Kennett cycle का यूज किया है, यहाँ से आपका कटिंग स्टार्ट, ठीक है। तो आप लोग एक बार G71 का जो सिंटेक्स है, जो इसका फॉर्मेट है, उसको आप लोग समझिए ठीक से। देखिए G seventy one U zero point five R zero point five, G seventy one तो आपका केनेट साइकिल हो गया, और यू जीरो पॉइंट फाइव यानी कि डेप्थ ऑफ कट, एक कट में कितना मटेरियल काटना है वो हमने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। एक कट में कितना मटेरियल कटेगा वो यहाँ पे लिखना है। ये डिपेंड करेगा आपके जॉब के ऊपर, जॉब कितना हार्ड है, कितना सॉफ्ट है, आपका इंसर्ट कैसा है, ठीक है, उसके हिसाब से यहाँ पे हम लोग डेप्थ ऑफ कट देते हैं। उसके बाद है आर जीरो पॉइंट फाइव, और ये होता है आपका रिट्रैक्शन वैल्यू, यानी कि जब आपका टूल ऐसे काटते हुए आएगा, ठीक है, तो ये पीछे फिर आएगा यहाँ पे कटने के लिए, तो पीछे आएगा तो रिट्रैक्ट होगा, ऊपर थोड़ा उठेगा, ऊपर उठ के यहाँ आएगा, ठीक है। ऐसा क्यों, मान लीजिए अगर उठता नहीं है तो पीछे आएगा तो रगड़ते हुए आएगा ना, उससे क्या है कि आपका इंसर्ट खराब हो जाएगा। तो हम लोग इसको रिट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, इसको आर जीरो पॉइंट फाइव से या आर जीरो पॉइंट फाइव या हम लोग डायरेक्ट यहाँ एक एम एम भी दे सकते हैं। दोस्तों थोड़ा सा इसको हम लोग ज़्यादा इसलिए रखते हैं कि जब इंसर्ट ऊपर उठेगा तो उसके बीच में कोई स्क्रैप वगैरह है तो यहाँ ये निकल सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक कटिंग करते हुए आएगा, इसके बाद एक एम एम टूल जो है ऊपर जाएगा और उसके बाद फिर आके यहाँ से कटिंग शुरू करेगा। ये हो गया डेप्थ ऑफ कट और ये हो गया रिट्रैक्शन अमाउंट। अब आते हैं दूसरा लाइन में, ठीक है। और दूसरा लाइन में P one hundred, Q two hundred, U zero point one, W zero point one, F zero point one five, ठीक है। अब देखिए G71 तो आपका कैनेट साइकिल है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। उसके बाद पी वन हंड्रेड और क्यू वन हंड्रेड, ये क्या है, सीक्वेंस नंबर है। G71 में क्या होता है कि हम लोग केवल रास्ता दिखा देते हैं टूल को और डेप्थ ऑफ कट उसको बता देते हैं। तो वो क्या करता है कि उतना डेप्थ ऑफ कट लेकर पूरा मटेरियल को इस रास्ते के अनुसार कटिंग कर देता है। तो जब हम लोग इसका रास्ता दिखाते हैं तो इसमें फर्स्ट कोऑर्डिनेट यहाँ का लिखते हैं और लास्ट कोऑर्डिनेट यहाँ का लिखते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट कोऑर्डिनेट को जब हम यहाँ लिखते हैं तो उसका जो सीक्वेंस नंबर है यहाँ जो देते हैं उसी को यहाँ पे लिखते हैं। जैसे यहाँ 100 दिया तो यहाँ पे एन 100 कर दिया सीक्वेंस नंबर और G zero one X zero point zero. देखिए इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट कितना होगा, एक्स भी जीरो होगा और जेड भी जीरो होगा। क्यों? क्योंकि जो जॉब होता है उसके फेस पे, ठीक है, अगर कोई जॉब है उसके फेस पे या तो आप यहाँ रहे या यहाँ रहे या यहाँ रहे या यहाँ रहे, कहीं भी जेड का मान जो है जीरो होता है और एक्स का वैल्यू यहाँ सेंटर पे क्या है, जो ये सेंटर लाइन होता है उस पे जीरो होता है। तो हमने क्या किया यहाँ G zero one X zero point zero Z zero point zero रख के इस लाइन को पूरा किया, ठीक है, इस ब्लॉक को पूरा किया। और उसके बाद हमने जो नेक्स्ट लाइन दिया है, ठीक है, इसके बाद हमें कहाँ जाना है, देखिए ऐसे राउंड घूम के यहाँ आना है। ये ऐसे एकदम सीधा नहीं है, ये ऐसा सर्कल बन रहा है, ठीक है, ये ब्रीथ है। तो लीनियर कटिंग यहाँ नहीं है, यहाँ सर्कुलर कटिंग है। तो सर्कुलर कटिंग के लिए अपने पास दो कोड होता है, क्या क्या होता है, एक होता है जी जीरो टू और एक होता है जी जीरो, एक होता है जी जीरो टू और एक होता है G zero three. G zero two का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, जहाँ घड़ी के दिशा में कटिंग करना है, ठीक है। और जी जीरो थ्री का यूज हम लोग कहाँ करते हैं, जहाँ घड़ी के विपरीत दिशा में कटिंग करना है। अब देखिए ये किस दिशा में कटिंग करना है, ऐसे कटिंग करना है, ऐसे, ठीक है, ऐसे कटिंग करना है। तो घड़ी ऐसे चलता है, घड़ी ऐसे नहीं चलता है, घड़ी जो है ऐसे चलता है, इधर के साइड में चलता है। यहाँ बारह होता है, यहाँ तीन होता है, यहाँ छः होता है, यहाँ नौ होता है, यानी कि यहाँ उल्टा चलना है। तो उल्टा चलने के लिए अपने पास जो कोड है वो है जी जीरो थ्री। तो यहाँ पे हमने लिखा जी जीरो थ्री और कहाँ तक जाना है, यहाँ तक। तो इसका डायमेंशन जो भी है, एक्स कितना है फोर्टी एट है, इसका ओडी जो है फोर्टी एट है और जेड का वैल्यू कितना है बारह है, तो एक्स फोर्टी एट और जेड माइनस बारह लिखा। और साथ में ठीक है इसका जो आर है, जो रेडियस है, ठीक है, यहाँ थर्टी दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमने थर्टी डाल दिया। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब थोड़ा सा बढ़ते हैं आगे और यहाँ से हमें कहाँ आना है, यहाँ ऊपर जाना है, केवल एक्स में जाना है, यहाँ जेड कोई चेंज नहीं हो रहा है, जहाँ है वहीं से ऊपर जाना है सीधे। तो केवल एक्स का वैल्यू लिखेंगे और एक्स का वैल्यू क्या लिखा, G zero one X sixty point zero. इसका ओडी कितना है, साठ है, ये सीधा लाइन है ना, ये सीधा है, यहाँ साठ है, ये साठ है, ठीक है। तो G zero one X sixty point zero यहाँ पे डाल दिया। अब देखिए यहाँ आ गए, अब यहाँ से हमें कहाँ जाना है, इधर आना है और इसमें क्या हो रहा है, केवल जेड का वैल्यू बढ़ रहा है, एक्स जहाँ है वही है, एक्स यहाँ सिक्सटी है, यहाँ भी सिक्सटी है, तो एक्स में कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे और केवल जेड में कर दिए Z minus thirty two point zero. Thirty two कैसे होगा, यहाँ तक ये बीस है और ये बारह है, तो बीस और बारह बत्तीस हो गया। यहाँ G zero one Z minus बत्तीस पॉइंट जीरो हो गया। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, N two hundred X sixty point zero. देखिए यहाँ आए, यहाँ से अब हमें कहाँ जाना है, ऊपर जाना है, यहाँ जाना है, कहाँ तक जाना है, यहाँ तक। और इसका वैल्यू कितना है, ठीक है, इसका वैल्यू कितना है, यहाँ पे देखिए थोड़ा हमने मिस्टेक किया है, इसका वैल्यू कितना है, मान लीजिए अभी हमने लिया था जॉब का ओडी कितना है, सिक्सटी वन, तो यहाँ पे हमने सिक्सटी वन डाल दिया, ठीक है। और ये जो पॉइंट है ये लास्ट पॉइंट है, इसलिए इसका हमने सीक्वेंस नंबर एन टू हंड्रेड डाला है। दोस्तों यहाँ तक भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए अब क्या हुआ कि आपका जॉब का जो कटिंग करना है वो कंप्लीट हो चुका है। देखिए एक चीज हमने छोड़ा था यहाँ पे, यू जीरो पॉइंट वन और डब्ल्यू जीरो पॉइंट वन, ये जो होता है फिनिशिंग अलाउंस होता है, ठीक है। U zero point one, W zero point one ये फिनिशिंग अलाउंस होता है और यू जीरो पॉइंट वन ये एक्स एक्सिस में होता है, यानी कि ये कटिंग के लिए उस पर, इसके ऊपर जो है पॉइंट वन यहाँ मटेरियल छोड़ देगा, जिसको हम लोग बाद में फिनिशिंग साइकिल चलाकर कंप्लीट कर लेंगे। और ये जो डब्लू है, डब्लू आपका जेड एक्सिस में, इधर भी आपका पॉइंट वन मटेरियल छोड़ेगा, जिसको हम लोग बाद में एक फिनिशिंग साइकिल चलाकर उसको फिनिश कर लेते हैं। और ये जो होता है आपका फीड रेट होता है। फीड रेट का मतलब तो आप लोग समझते हैं, कटिंग स्पीड, टूल जो आपका कटिंग करेगा वो कितना स्पीड से कटिंग करेगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या हुआ, जब हम लोग का पूरा तैयार हो गया, बस हमें मटेरियल बचा है क्या, जो हमने यहाँ पे फिनिशिंग अलाउंस दिया था। तो फिनिशिंग के लिए हमने इस लाइन का यूज किया G seventy P hundred Q hundred. इसमें कुछ नहीं करना है, जी सेवेंटी लिखना है और उसके बाद जो भी यहाँ पे लिखा है, ठीक है, इसको यहाँ पे छाप देना है। उसके बाद हमने क्या किया कि टूल को ऊपर लिया, ठीक है, इकसठ एम एम का जॉब है तो एक एम एम ऊपर लेकर इधर दस एम एम बाहर खींच लिया। और बाहर खींचने के बाद हम लोग क्या करेंगे, G twenty eight U zero point zero W zero point zero से टूल को भेज देंगे होम पोजीशन पे, ठीक है। टूल होम पोजीशन पे गया, उसके बाद एम जीरो फाइव से स्पाइंडल स्टॉप हो गया। कूलेंट को बंद करना है तो एम जीरो नाइन से कूलेंट को बंद किया, ठीक है, और एम थर्टी से प्रोग्राम को एंड कर दिया, प्रोग्राम खत्म। और उम्मीद है कि आप लोगों को इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है, और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया, ठीक है, फिर भी आप लोगों ने आप लोगों ने फुल वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
फिर भी।